नमस्कार दोस्तों आप सीखे चैनल में आपका स्वागत है आज हम सिंगल करल का एक बहुत ही कुपसुर डिजाइन बनाएंगे आप इसे बॉर्डर में डाल सकते हैं ये बहुत ही कुपसुर डिजाइन है इसे बनाने के लिए इसे बनाने के लिए चार के मल्टिपल फंडे चाहिए और तीन फंडा एक्स्ट्रा तो चलिए फ्रैंट्स हम डिजाइन बनाते हैं तो ये डिजाइन का पहला लाइन है और सामने से तो पहला फंडा हम सीधा बना लेंगे और फिर उन अपनी ओर करेंगे और दो फंदा उल्टा एक, दो उन दूसरी और करेंगे और अगला फंदा स्लिप करेंगे फिर उन अपनी और करेंगे और तीन फंदा उल्टा एक, दो, तीन उन दूसरी और करेंगे एक फंदा स्लिप करेंगे उन अपनी और करेंगे तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, उन दूसरी और करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, उन अपनी और करेंगे, तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, उन दूसरी और करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, उन अपनी और करेंगे, तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, त और एक फंदा को बिना बुने सरका लेना है, तीन फंदा उल्टा बुनना है, और एक फंदा बिना बुने सरका लेना है, फिर अपनी उर करेंगे और लास्ट में तीन फंदे हैं, तो दो फंदा उल्टा बुनेंगे, और लास्ट फंदा एज स्टीच है, इसे हम सीधा बुने शुरुआत में भी पहला फंदा हमने स्लिप किया तो पहला फंदा या तो आप स्लिप करेंगे या फिर सीधा बुनेंगे फिर दो फंदा उल्टा एक फंदा स्लिप करेंगे तीन फंदा उल्टा एक फंदा स्लिप करेंगे यानि बीच में तीन फंदे उल्टे बुने जाएं रॉंग साइट तो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे पहला फंदा एजिस्टीचा इसे हम स्लिप कर लेंगे अब उन दूसरी और करेंगे और दूसरे फंदे को यह देखिए सीधा वाला फंदा इसे हम स्लिप कर लेंगे उन अपनी और करेंगे और अब की यह फंदा अब ये next फंदा है तो इसे हमें slip करना है लेकिन उसके पहले उनको दूसरी और करेंगे अगले फंदा इसे हम slip करेंगे उन अपनी और करेंगे और तीन फंदा उल्टा एक दो तीन उन दूसरी और करेंगे अगला फंदा slip करेंगे यानि कि हम अपना पहला लाइन ही धूरा रहे हैं लेकिन यहाँ ध्यान देजेगा उन अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा हमें उल्टा बुनना है तो देखिए यह जो पीछ वाला फंदा है यानि दूसरा फंदा है यह वो फंदा है जिसे हमने सामने की तरब से स्लिप किया था तो यह हमारा सेंटर फंदा है इस फंदे को और इसके दोनों साइड वाले फंदे को हम रांग साइड से उल्टा बुनेंगे तो यह हुआ एक दो और तीन फंदे यह उल्टे हो गए अब उन दूसरी ओर करेंगे और तीन फंदे हमने उल्टे बुने थे तो इधर हमारा तीन फंदा सीधा आएगा सामने की तरब से हमने तीन फंदे उल्टे बुने थे तो रांग साइड से तीन फंदे सीधे आएगे तो जो बीच का फंदा है तीन सीधे फंदों में से जो बीच का फंदा है उस फंदे को हमें स्लिप करना है स्लिप करने से पहले उनको दूसरी तरफ कर लेना है स्लिप किया उनको अपनी उलकिया और तीन फंदे हमें उल्टा बुरने है ये देखिए बीच वाला फंदा जो है वो स्लिप किया हुआ फंदा है जो सामने से हमने स्लिप किया था तो ये तीन फंदे उल्टे उन दूसरी और करेंगे और देखिए ये तीन फंदे हमने सीधे बुने थे ये पहला फंदा जो तीन फंदों के साथ बुना जा चुका है ये दूसरा फंदा है यानि तीन फंदों में से सेंटर का फंदा बीच का फंदा तो उसे हम स्लिप करेंगे और स्लिप करने के पहले उ तो हमें इन ही चारो फंदो को दोराना है, तीन फंदा उल्टा, और एक फंदा स्लिप करना है, उन अपनी उल्ट करना है, तीन फंदा उल्टा, एक फंदा स्लिप करना है, और लास्ट फंदा ये एज स्टीच है, उसे हम उल्टा बुलेंगे, तो ये डिजाइन का तीसरा लाइन है फिर से ध्यान दीजेगा पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे फिर दो फंदा उल्टा एक दो तीसरा फंदा हमें स्लिप करना है स्लिप करने के पहले उनको दूसरी तरफ करेंगे उसके बाद उसको स्लिप कर लेंगे उनको अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा उल्टा उन दूसरी ओर करेंगे अगला फंदा स्लिप करेंगे उन अपनी ओर करेंगे तीन फंदा उल्टा उन दूसरी ओर करेंगे अगला फंदा स्लिप करेंगे उन अपनी ओर करेंगे तीन फंदा उल्टा तो थोड़ा सा मैं बना के आपको दिखाते हूँ चार फंदे का ही ये डिजाइन है और एक ही लाइन का डिजाइन है तो थोड़ा मैं बना के आपको दिखाते हूँ ताकि डिजाइन सपस्ट हो सके लास्ट में दो फंदा उल्टा और लास्ट फंदा सीधा तो देखिए फ्रैंस डिजाइन बनके त्यार है सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा यानि दोनों तरफ से ये एक ही जैसा दिखाई देता है ये फ्रंट साइड है और ये बैक आशा है आपको पसंद आया होगा तो यदि आपको डिजाइन अच्छा लगा हो तो क्रिपाई से लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें डिजाइन को अपने दोस्तों में अपने रश्टेदारों में शेयर करें बेल आइकन प्रस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद